अगर जनाब डब्बा, बेटी खाला और अम्मा इन सब के चले जाने के बाद में शॉपिंग के लिए लेके जाएंगे तो अम्मी कहाँ से खुश होंगी। पूरा आप शक्ल देख लीजिए उनकी कि उनकी शक्ल इस तरह से लग रही है कि जैसे उनको ज़बरदस्ती यहाँ शॉपिंग के लिए लाया गया है। ये स्क्रीनशॉट देखिए, ये आपको सब बयान करता है। तो आज हम बात करेंगे जनाब के नए व्लॉग की, जिसमें बहुत सारी बातें आपसे करने को है। यानी इतनी सारी बातें हैं कि मतलब मुझे लगता है शायद हो सकता है दो पॉडकास्ट ना बन जाए, इतना लंबा ना हो जाए ये। Aaj ki Charchaa में आपका स्वागत है। तो अचानक ही इस बार ऐसा लगा कि रमज़ान पे शॉपिंग करने का जो इनका रिचुअल है वो ये लेके नहीं जाएंगे जनाब, लेकिन अचानक ही उनको जाग गए। और वो जागे कब? जबकि डब्बा चली गई और उसके बाद में पूरी फैमिली को लेके चल दिए शॉपिंग करने के लिए। यहाँ पे ऐसा लगता है कि अब ये लाइमलाइट बटोरना चाहते हैं, ये दिखाना चाहते हैं इस बात को कि भाई मेरे को ये सब जो करना है, यानी राजा बेटा वाला जो टैग इनके पास में है उस टैग को बचाए रखने के लिए ये लेकर गए शॉपिंग पर सबको। अब देखिए अम्मी का मूड देखिए, उनकी शक्ल देखिए, और सबसे बड़ी बात जो सूटों के लिए इतना पागल रहती हैं कि हर सूट के लिए ये मुझे दे दो, ये मुझे दे दो, ये मेरे पे अच्छा लगेगा, तो वो कैसे सूट से दूर रह सकती है। शॉप पर जाकर उसने बहुत क्लियर कट कह दिया, तुम मेरे लिए पसंद कर दो, मैं तो चुपचाप देखती रहूँगी। ऐसा कैसे, ऐसा कैसे? ये या दो ही बातें हो सकती हैं, या तो अंदर से आदमी इतना ज़्यादा दुखी हो कि आपसे बोल नहीं सकता लेकिन फिर भी ज़बरदस्ती वो आपकी बात को सुन रहा है, तो तब ऐसा हो सकता है, या फिर आपने ही उसको इतना ज़्यादा प्रेशराइज़ कर दिया हो कि नहीं तुमको ये काम करना ही करना है, जैसा हम कहेंगे वैसा ही होगा और उसके अलावा कैसा भी नहीं होगा। तो इससे लगता है कि अम्मी का यही वाला गुस्सा है क्योंकि वो उनके जाने के बाद में ये शॉपिंग करने के लिए यहाँ लेकर आया है। और ये तो देखिए शॉपिंग पे आप सबको लेके जा रहे हो, सबको लेके जा रहे हो, जो वो नैनी है वो कहाँ है? अगर वो एक वो उसको भी लेके जाते तो क्या दिक्कत हो जाती। वैसे भी दो दो गाड़ियाँ लेकर गए हैं, एक गाड़ी में तो सिर्फ ये दोनों बैठे हुए हैं, अम्मी बैठी हुई हैं, ठीक है, दूसरे में ये बच्चे बैठे हुए हैं और वो जो निक्कू वगैरह जो दिखाई दिए थे बाद में वो देखे हुए हैं, और इनकी गाड़ी जो है ड्राइवर चला रहा था। तो मैडम और जनाब को डब्बा की तरह गाड़ी भर भर के ले जाने की आदत नहीं है, तो इसलिए वो दो गाड़ी लेकर वहाँ पे शॉपिंग करने के लिए पहुँचे हैं। तो उस दो गाड़ी में क्या उसको नैनी को जगह नहीं मिल सकती थी? क्या उसका एक ये हक नहीं बनता था कि एक सूट उसके लिए भी ले लिया जाता? ये क्या फ़र्क पड़ता है जब आप ये कहते हो कि सारे त्यौहार हमारे हैं और इस तरीके से हैं और वो भी पूरी की पूरी पार्टिसिपेट करती है आपके त्योहारों में, तो क्या एक सूट उसके लिए नहीं बनता था? बड़ा अजीब व्यवहार करते हैं, बिल्कुल ही अलग तरीके से। एक सूट के लिए मतलब उसको अलग कर दिया क्या? देखा जाए तो ये वाला पूरा का पूरा व्लॉग जो है शॉपिंग के केंद्रित है और वो एडवर्टीज़मेंट के लिए केंद्रित है, यानी प्रमोशन के लिए केंद्रित है। यानी कि वो वहाँ पर गए हैं जो ईश्वर कलेक्शन है वहीं पर ही गए हैं और वहाँ पर ही उन्होंने पूरा आधे आधा व्लॉग कम से कम वहीं पर बनाया और बार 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 खुद से ना कह के अब की बार नया स्टाइल निकाला है। और नया स्टाइल क्या है, मैडम कह रही हैं, और मैडम ये नहीं कह रही हैं कि हम यहाँ पे बार बार आते हैं, हमें बहुत अच्छा लगता है, यहाँ के कपड़े बहुत अच्छे लगते हैं, हमें यहाँ बहुत पसंद है, हम लास्ट ईयर बहुत ज़्यादा आए थे। नहीं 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 नहीं, ऐसा कुछ भी नहीं है। मैडम कह रही हैं इस बार बिल्कुल अजीब तरीके से, अलग तरीके से, आप सोच भी नहीं सकते। और उनका कहना है ये है कि वो जो बच्चे से कह रही हैं कि जब ये पेटू में था ना तो हम ये बहुत खुश हो रहा है यहाँ पर, क्योंकि ये ये यहाँ पर कई बार आ चुका है और जब ये पेटू में था तब ये यहाँ पर आया था और ये कई बार आया था, इसको ये जगह बहुत पसंद है। तो मैडम अगर बच्चे के थ्रू ये सब प्रमोशन करा रही हो, क्यों? क्योंकि तुम्हें पता है कि भाई बच्चे को पता था, बच्चे को आप यहाँ भाग भाग कर लेकर आती थी, यानी जब ये पेट में था तब आप ये भाग भाग कर आती थी, तब शादी का टाइम था, तब आप बहुत सारी शॉपिंग कर रही थी। तो थोड़ा ये भी बता दीजिए, इस बच्चे को वो सिगरेट केस पता है कि नहीं पता है, जो सिगरेट केस एक पकड़ा गया था जब जनाब आपको लेकर गए थे, तो बच्चे को तो वो भी पता होगा भाई, जब भी तो वो पेटू में था और वो भी तो पता होगा ना, आप बिग बॉस में गई थी तब आप भी तो वहाँ पे स्मोकिंग करती थी, तो ऐसा हो सकता है कि अब आज आज की डेट में आपकी स्मोकिंग बिल्कुल बंद हो गई हो, तब आपकी स्मोकिंग नहीं चलती हो, तो वो भी तो बच्चों ने देखा होगा ना, बिल्कुल देखा होगा, ज़रूर देखा होगा, पापा कर रहे हैं, क्या कर रहे हैं, स्मोक कर रहे हैं। तो मैडम ने ये प्रमोशन का एक नया भी तरीका निकाल लिया कि मतलब बच्चे के थ्रू वो ये कहलवा रही हैं कि बच्चा बहुत खुश है और बार बार कितनी बार आया, यानी कि कितनी बार क्या है, मतलब हम आए हैं, हमको ये अच्छा लगता है, बहुत बढ़िया प्लेस है, बहुत अच्छी शॉप है। और चलते चलते देखिए इनका क्या है क्या नहीं है, कितने परसेंटेज का यहाँ पे इनका मामला है, इसमें शेयर है या क्या है। वहाँ पर फिर दोबारा से वही पिछले वाला सीन रिपीट हो गया, वो अख्तियारी फिर दोबारा आके लग गई। अब पिछली बार इतनी ट्रोल हुए थे जनाब, हाथ डाल डाल के शरबत बनाते हुए, वो भी शॉप के अंदर, ठीक है, वो इसलिए इस बार शरबत बनाते हुए नहीं दिखाई दिए। इस बार जो है सिर्फ खाना वहाँ लगा दिया गया। और खाना भी तो देखिए भाई, छः लोगों के लिए, मैंने सबको गिन लिया है, छः लोगों के लिए इतना सारा खाना। और उसके आ, में देखा जाए तो रोज़ेदार कितने हैं, रोज़ेदार तो दो तीन ही होंगे, वो दोनों बच्चे और कौन हो सकता है, अम्मी और साथ साथ जो है ये जनाब, तो इतने ही हो सकते हैं, ये मैक्सिमम है, इससे कम भी हो सकते हैं, क्योंकि ज़रूरी नहीं है कि सारे सारे लोग रोज़े रखते हों। और बाकी का तो बिल्कुल दावे के साथ में और कोई रोज़ा रखता ही नहीं है, यानी कि निक्कू वगैरह हो गया या फिर मैडम होगी, मैडम कहाँ रोज़े रखती हैं। पहले शॉपिंग की ही बात कर लेते हैं, उसके बाद में नंबर आता है गेहान का। अब गेहान को जो दिखा रहे हैं उसको पसंद नहीं आ रहा है, उसके दिमाग में एक ऑलरेडी एक सूट है जो जनाब ने पहना था, वो वैसा ही बनवाना चाहता है। पूरी तरीके से जनाब 2.0 बनने की कोशिश करता है। और साथ में जो गिज़ा को लेके गए थे, क्या उसका कोई सूट नहीं आया?
कुछ भी नहीं दिखाया और ना ही ये दोनों बच्चे बिल्कुल भी नॉर्मल दिखाई दे रहे। मतलब पता नहीं क्यों इन दोनों के साथ में गए ज़रूर हैं सारे। और पूरे टाइम एक तो ये मैडम ही जो परेशान कर देती है, बिल्कुल एकदम से इरिटेट कर देती है बच्चे को, गो गा घी इस तरह की पता नहीं कैसी कैसी आवाज़ें निकाल के। आपको भी इतना ऑकवर्ड लगा होगा जब मैंने लिटिल बिट जो है यहाँ पे आवाज़ें निकाली। इतना ज़्यादा इरिटेट करती है पूरे व्लॉग में, उस बच्चे को ऐसे खिलाती रहेगी, तेरे को बच्चे को खिलाने को मिलता नहीं है क्या, या बाहर जाके तेरे को बच्चे को खिलाने को मिलता है। और फिर अगर बच्चे की बात करें तो आप ये देखो, भरा पूरा परिवार चला गया, दादी चली गई, दोनों, एक चाचा चला गया, एक बुआ है साथ में और दादी भी साथ में है। तो इतने सारे लोगों में बच्चा आप पूरे व्लॉग में देख लीजिए, मैडम के पास में या जनाब के पास में, भाई क्यों नहीं, वो क्या इन इनका बच्चा नहीं है क्या? और उसको उनको देती ही नहीं है। वो ज्ञान भी ले सकता है, गिज़ा भी ले सकती है और साथ साथ दादी भी ले सकती है कि नहीं, बिल्कुल भी नहीं। साफ दिखाई देता है बच्चा सिर्फ और सिर्फ इनके पास रहेगा और किसी के पास नहीं रहेगा। अब बताइए, वहाँ शॉपिंग के टाइम पर ही उसको खिलाने के लिए बैठ गई और खिलाने का तरीका देखो, वो चावल की क्वांटिटी देखो, दाल की क्वांटिटी देखो और उसके बाद में उसको खिला रही है। अगर आपको खिलाना है तो थोड़ा सा उसमें से अलग निकाल कर बच्चा खाता ही कितना है वो खिला सकती है। और बिखेरना कितना, कितने सारे बिखेर रखे हैं बच्चे ने भी, बच्चे ने नहीं बिखेरे, ये मैडम का तरीका है खिलाने का उसको। और इस बार तो एटलीस्ट कम से कम चम्मच यूज़ करिए। और वो चम्मच यूज़ करने का तरीका देखिए कि दाल को ठीक चावलों के बीचों बीच डाल रखा है और उसके साथ में ऐसे मिक्स कर करके खिला रही है। और फिर वही वाला खाना उसने जाके वेस्टर्न होटल में खोला है और वहाँ बच्चे को फिर दोबारा से उसी तरीके से खिलाने की कोशिश करी है। तो मैडम एक बार बताइए, क्या उसको इस रखे हुए खाने से जो एक बार खोल के आप दोबारा गर्मियों के टाइम में दोबारा वहाँ पे खोल कर उसको खिला रहे हो, तो ये हाइजीनिक है या नहीं है? उसका पेट ख़राब होगा या नहीं होगा? उसको कोई भी इस इन्फेक्शन हो सकता है कि नहीं हो सकता? वैसे तो आप इतना ध्यान रखते हो कि लिफ्ट के अंदर पानी पिलाना है, क्योंकि उसको ऊपर नीचे जाने से उसके कान बंद होते हैं और साथ में जबड़ा भी जो है उसका दबने लगता है, तो उसके लिए पानी पिलाना आपको याद है, लेकिन आपको ये याद नहीं है कि मैं किस तरह से फीड करा रही हूँ बच्चे को और दो दो बार उसी सेम फूड को फीड करा रही हूँ, किस तरह से रखा हुआ है और किस तरह से मैं खिला रही हूँ। चलिए व्लॉग की बाकी चीज़ों की बात करते हैं। तो बाकी चीज़ों में सबसे पहले वो चूड़ी वाला जो है केस है वो सामने आ जाता है। यानी अब वो क्वेश्चन आंसर, ये वाला जो व्लॉग है ना, इसको आप कह सकते हो क्यू एंड ए, क्योंकि कई जगह क्वेश्चंस के आंसर जो है जनाब दिलवा रहे हैं, जो जो क्वेश्चन उनके नीचे पूछे जाते हैं। तो ये पहला क्वेश्चन आया है अब आपके सामने, और पहला क्वेश्चन क्या सामने आया है कि चूड़ी उन्होंने क्यों नहीं ली।
अब मैडम तो मैडम है, अब मैन चाइल्ड की कोई भी मिस्टेक हो तो उसको पूरा करना, उसको पपूती करना, उसके ऊपर कोई एक पर्टिकुलर बढ़िया सा रीज़न वहाँ पे देना बहुत ज़रूरी है। तो मैडम जो सामने आ गई। अब मैडम का प्लीज़ सुनिए, मैडम कह रही हैं क्योंकि बच्चे के साथ रहती हैं वो, तो इसलिए वो हाथों में कुछ पहनती नहीं है, तो इसलिए अभी वो नहीं पहन सकती, इसलिए उन्होंने मना किया था कि मेरे लिए मत लेके आना। अच्छा भाई, आपने मना किया था तो हमेशा के लिए नहीं पहनोगे क्या? तो अगर एक रिचुअल है तुम्हारा और वो पति तुम्हारे लिए वैसे तो कुछ करता नहीं है, मतलब कोई पैम्परिंग नहीं, कोई कुछ नहीं, लेकिन वो अगर लेकर आता है हर बार, तो अगर इस बार भी लेकर आ जाएगा तो क्या है, दर्जनों सूट वैसे भी आपके पास, सॉरी वो पड़े हुए होंगे, चूड़ियाँ पड़ी हुई होंगी। और एक बात बताओ, आपके अलमारी में इतने सारे सूट पड़े रहते हैं तो क्या आप वहाँ कपड़ा खरीदना बंद कर देते हो, शॉपिंग करना बंद कर देते हो क्या? दूसरी बात, अगर ये बात सच होती, अगर ये बात सच होती तो जब वहाँ पे फ़नी को उसने ये कहा था कि तुम चूड़ी ले लो, यो उसने बताया था, उसे नहीं पता कि ये रिचुअल है, उसने बताया था कि चूड़ी ले लो, तो इसलिए फ़नी वहाँ से लेकर आया था चूड़ी डब्बा के लिए। तो जब आपने बताया था तो उसने भी तो ये कहा होगा आप भी तो भाभी के लिए ले लीजिए भैया, तो ये डेफिनेटली डेफिनेटली उसने कहा होगा ऐसा हो ही नहीं सकता। और जब उसने ये कहा होगा तो आपने क्या आंसर दिया था कि आपने ये कहा था कि भाभी ने तेरी ने मना किया है, मैं इस बार चूड़ी नहीं लेके जाऊंगा। अगर उसने कहा होता तो वो यही बात वो घर पे आके रिपीट करता, और घर पे आके रिपीट करता तो जब ये चूड़ी दी गई थी तब ये बात सामने आती, जब ये डिस्कशन कर रहे थे कि भैया इस बार चूड़ी नहीं लेकर आए। तो अगेन ये कोरा झूठ बोल रहे हैं और ये झूठ बोल बोलने के लिए मैडम को सामने ले आए हैं, क्योंकि ये बात बार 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 सब कह रहे हैं ना, जनाब चूड़ी क्यों नहीं लेकर आए। अच्छा चलिए, ये तो चूड़ी का बात होगी, हमें इसमें एक बात और कहनी है। देखिए ये जो मैडम है ये हाथों में कुछ भी नहीं पहनती, इवन then कई बार कान में भी नहीं होता और नाक में कभी-कभी होता है, कभी-कभी नाक से भी मिस कर देती कर देती हैं। जबकि ये सारी चीज़ें ये समझी जाती है भारतीय परंपरा में, हिंदुस्तानी कल्चर के अंदर कि ये सुहाग की चीज़ें हैं। कोई भी सास और कोई भी बड़ी जो है ये ऐसा काम नहीं करने देती, चाहे किस कैसा भी कंडीशन क्यों ना हो। एक चूड़ी कम से कम वो गोल्ड की या फिर किसी और मेटल की या कैसी भी, या प्लास्टिक की हो सकती है, कोई भी एक चूड़ी ज़रूर पहन के रखती हैं, क्योंकि वो इससे ये पता चलता है वो सुहागन है और अपने सुहाग के लिए ये सब चीज़ें पहनती है। तो जिस तरह से हिंदुज़ में सब लोग बिंदी लगाते हैं और मांग भरते हैं, वो इसी चीज़ का प्रतीक है। या फिर जो है मंगलसूत्र पहनते हैं, तो ऐसे मुस्लिम्स में एक तो बिछुए पहनते हैं प्लस ये सब चीज़ें पहनते हैं, तो ये सब चीज़ें उस बात का है। तो मैडम आप इससे अलग कैसे हो?
आपकी सास क्या कुछ कहती नहीं है? या आपने इतना अधिकार ख़त्म कर दिया उसका और इसलिए आप इस कल्चर की पूरा मजाक उड़ा रही हो। डब्बा आई है वहाँ पर उसका हैम्पर लेकर बच्चे की ईदी का। अब देखिए जितना शॉर्ट डब्बा ने दिखाया है लगभग शॉर्ट उतना ही इन्होंने दिखाया है और एंगल थोड़ा बदल गया लेकिन शॉर्ट उतना ही है। तो इस इससे डिटेलिंग और कुछ नहीं है जिसमें जनाब ये कह रहे हैं डिटेल में आपने जो है डब्बा के व्लॉग में देख लिया होगा, कोई डिटेलिंग नहीं है। इसका मतलब उसके दिए गए जो हैम्पर का इन्होंने बिल्कुल भी एहतराम नहीं किया है, बिल्कुल भी इज्जत नहीं करी है और उसको प्रेज़ नहीं किया है कि भाई वो इतना अच्छा हैम्पर लेकर आई है, बुआ है, ये सब कुछ भी नहीं, कुछ भी नहीं। तो ये एक मतलब एक तरह से बिल्कुल ठंडा सा, बिल्कुल ठंडा सा इन्होंने यहाँ पर अपना मूड दिखाया है। और यहाँ देख लीजिए एक स्क्रीनशॉट और लगा रहे हैं, मैडम और जनाब दोनों के फेस से लग रहा है कहीं से भी कोई इमोशन नहीं है कि वो डब्बा जा रही है तो कोई इमोशन है या नहीं है, वो अपने ससुराल जा रही है। जबकि वो डब्बा जो है रो रो के और उसकी माँ रो रो के ये सब दिखा रहे थे कि भाई हमारे में इतने इमोशन है, लेकिन इन दोनों में बिल्कुल रत्ती भर इमोशन नहीं। चलिए पॉडकास्ट बहुत लंबा हो चुका है, मैंने कहा था ना बहुत सारे पॉइंट हैं, अभी और भी कई सारे इंपॉर्टेंट पॉइंट रह गए हैं जो आपसे डिस्कस करने हैं और मुझे लगता है आपसे ज़रूर उसके बारे में बात करनी चाहिए। प्लीज़ इसका सेकंड पार्ट ज़रूर देखिएगा और हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आप इस सब के बारे में क्या सोचते हैं। आपके एक एक कमेंट को हम पढ़ते हैं और उसके बाद में उसका हर एक किसी का रिप्लाई करते हैं। ये पॉडकास्ट आपको पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक कीजिए, subscribe कीजिए और शेयर कीजिए। सब लोगों का ध्यान रखिए, खुश रहिए। Thank you, धन्यवाद, शुक्रिया।